अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, वीडियो के माध्यम से बताएंगे अगर आप सऊदी अरब में गए हो तो कैसे आप ईसीआर पासपोर्ट को ecnr में आसानी से बदल सकते हो। दोस्तों मैं आपको बता दें कि यहाँ पर आपको ज़्यादा परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। अगर आप इंडिया से या किसी भी देश से सऊदी अरब जाते हो तो आप ecr to ecnr करवा सकते हो, लेकिन इसके लिए कुछ रूल्स को आपको फॉलो करना होगा। दोस्तों मैं आपको बता दें कि यहाँ पर आपको अपने पासपोर्ट में कुछ भी बदलाव करने की ज़रूरत होगी। मतलब यहाँ पर हो सकता है कि पासपोर्ट में नाम बदलना हो तो नाम आपका सऊदी अरब में बदलेगा ही नहीं, तो यहाँ पर इसके लिए आपको ट्राई ही नहीं करना है। दोस्तों पासपोर्ट वैलिड है और कुछ भी बदलाव नहीं करवाना चाहते हो तो आप पासपोर्ट डुप्लीकेट इशू भी करवा सकते हो, लेकिन उसका कुछ आपको फीस पेमेंट करना होगा। उसके बाद ecr to ecnr हो जाएगा। यानी इसका मतलब यही है कि अगर आपका पासपोर्ट 3 साल के बाद में एक्सपायर नहीं होता है या उसमें कुछ भी आप करेक्शन या बदलाव या चेंजिंग नहीं करते हो या कोई भी पासपोर्ट से रिलेटेड आपका काम 3 साल के बाद में नहीं आता है, तो सऊदी अरब में या गल्फ खाड़ी कंट्री में आप क्या करें कि पासपोर्ट डुप्लीकेट इशू करवा लें। उनसे बोलें कि हमें डुप्लीकेट दूसरा पासपोर्ट चाहिए और उसी के बिहाफ पर फिर आपको डुप्लीकेट पासपोर्ट इशू कर दिया जाएगा और ईसीआर पासपोर्ट को ecnr में तब्दील कर दिया जाएगा। कोई भी दिक्कत नहीं है। दोस्तों इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक जरूर शेयर करिए। दोस्तों वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। आपका दिन शुभ हो।